Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज हम David Ricardo के सबसे जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है, सबसे जो पॉपुलर थ्योरीज में से एक है, that is scientific theory of rent, उसको इन डिटेल इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। हर एक चीज़ उन्होंने जो, अ, किस तरीके से कुछ assumptions लिए थे, किस तरीके से इन्होंने रेंट को डिफाइन करा है, फिर फिर कौन से ऐसे रीजंस है जिसकी वजह से रेंट जनरेट होता है, स्कारसिटी क्या होती है, आपका differential rent क्या होता है, with the help of graphs बहुत सारे फिगर्स हैं, बहुत सारे कंसेप्ट्स हैं जिनको हम लोग थ्योरेटिकली भी पढ़ेंगे, साथ साथ ग्राफ का जो एक्सप्लेनेशन है। देखिए इस वीडियो का जो एक्सप्लेनेशन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर केवल नोट्स या फिर केवल चीज़ों को याद करने से नहीं होगा, इसको बहुत ही आपको डिटेल में समझना भी पड़ेगा। और एंड में हम लोग इसका थोड़ा सा criticism भी देखेंगे, कई सारे जो अलग-अलग economic thinkers थे उनके क्या व्यूज़ रहे हैं और किस तरीके से रिकार्डो की जो थ्योरी है वो बाकी पुरानी कुछ थ्योरीज से सुपीरियर भी है। इन सभी चीज़ों को हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। So without wasting much time let us start with the rent theory of David Ricardo.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
देखिए सबसे पहले जो इनकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है that is definition. इन्होंने डिफाइन किया है रेंट क्या होता है, that portion of the produce of earth which is paid to landlord for the use of the original and indestructible powers of the soil. देखिए जब हम लोग फिजियोक्रेट्स की बात करते थे उन्होंने एग्रीकल्चर को बहुत इंपॉर्टेंट बताया था। सेम चीज़ क्लासिकल्स में रिकार्डो के साथ है, ये भी एग्रीकल्चर में लैंड जो है या सॉइल जो है उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं। उसके पास कुछ ऐसी ओरिजिनल और इनडिस्ट्रक्टिबल पावर्स है। इनडिस्ट्रक्टिबल पावर्स क्या है कि केवल सॉइल में ही तो आप फसल उगा सकते हो ना, आप उसी में एग्रीकल्चर कर सकते हो, तो वही सॉइल की पावर है और उसी से जो प्रोड्यूस होता है, प्रोड्यूस का मतलब यहाँ पर क्या है, जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, जो भी आपका वीट कॉर्न ये सब जो भी प्रोडक्शन हो रहा है उसका कुछ पार्ट, उसके प्रॉफिट का भी पार्ट हो सकता है या फिर आप कह सकते हैं केवल वीट का पार्ट पार्ट जो है जो लैंडलॉर्ड को दिया जाता है। ये, अ, क्यों? क्योंकि आप उसका जो सॉइल है उसको यूज़ कर रहे हो, उसी को इन्होंने रेंट बताया है। यानी कि आपने किसी सॉइल का इस्तेमाल किया, उसकी ओरिजिनल जो फर्टिलिटी थी उसके पावर्स का इस्तेमाल करके आपने कुछ प्रोड्यूस किया, मान लेते हैं सौ के जी वीट प्रोड्यूस किया, तो लेकिन क्योंकि लैंड आपकी नहीं थी किसी और की थी, तो सौ के जी वीट में से आपको बीस के जी वीट ईट जो है वो लैंडलॉर्ड को देना पड़ा इन फॉर्म ऑफ रेंट। तो इसी चीज़ को इन्होंने रेंट के, अ, रेंट को इसी तरीके से इन्होंने ये डिफाइन करा है। लेकिन अब देखो रेंट जो है ये क्या है, एक प्रोड्यूसर का सरप्लस भी हो सकता है या फिर एक डिफरेंशियल गेन भी हो सकता है। अब क्या होता है डिफरेंशियल गेन या फिर क्या होता है प्रोड्यूसर सरप्लस, इसको समझने से पहले इनकी जो मेन थ्योरी है ऑफ रेंट है इसके कुछ assumptions को हम लोग देखेंगे। सबसे पहला एजम्पशन क्या है कि ये क्योंकि आपकी जो अलग-अलग टाइप की लैंड है उनका अलग-अलग फर्टिलिटी होती है। यानी आपने सुना होगा ना, कुछ जो धरती होती है या कुछ जो लैंड होता है वो उपजाऊ ज़्यादा होती है, कुछ बैरन लैंड्स होते हैं या कुछ ऐसी जगह होती है जहाँ कम फसल होती है, या उतनी ही जगह में कई बार क्या होता है ज़्यादा प्रोडक्शन होता है और कई बार और कम प्रोडक्शन होता है। क्वालिटी ऑफ सॉइल और ये सारी चीज़ों पे ये डिपेंड करता है। तो इसी की वजह से रेंट का ओरिजिन होता है, ऐसा इन्होंने अज्यूम करा है। इन्होंने एक डिमिनिशिंग मार्जिनल रिटर्न्स का, जैसे आप डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी का इस्तेमाल करते हो ना सेटिस्फैक्शन को नापने के लिए, उसी तरह से इन्होंने डिमिनिशिंग मार्जिनल रिटर्न्स का इस्तेमाल किया है कल्टीवेशन ऑफ लैंड का। यानी इनका कहना क्या था कि जितनी बार आप लैंड को कल्टीवेट करोगे उसकी जो आप कह सकते हैं रिटर्न यानी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो कम होती जाएगी। पहले जैसे नया नया कहीं पर लैंड डिस्कवर हुआ, कहीं पर लैंड है, वहाँ पर आप जब प्रोड्यूस करोगे, आपने सौ के जी वीट पहले साल में उगाया, अगले साल में उस लैंड की जो फर्टिलिटी है वो थोड़ी कम हो चुकी होगी, तो उसमें नब्बे के जी ही ये रिटर्न आपको आएगा, यानी प्रोडक्शन आपका होगा। अगले उसके अगले साल में अस्सी के जी होगा, उसके अगले साल, मतलब इस तरीके से उन्होंने माना कि हर साल या समय के साथ साथ जो लैंड का जो रिटर्न या प्रोड्यूस करने की जो कैपेसिटी है वो धीरे धीरे कम होती रहती है। Ricardo looks at the supply of land from the standpoint of society as a whole, यानी ये पूरे सोसाइटी की बात करके या आप कह सकते हैं एक लॉन्ग रन में रेंट कैसे निकाला जाए, इस चीज़ को ये अज्यूम करते हैं। साथ ही साथ इन्होंने एक देखो एक no rent land को भी इन्होंने अज्यूम किया था, उसको भी हम लोग मान सकते हैं। no rent land जैसे कुछ होता नहीं है, मगर इन्होंने ऐसा अज्यूम करा था कि जहाँ पर कोई रेंट ना देना पड़े, फिर आपका अलग-अलग जैसे फर्टिलिटी के अकॉर्डिंग होता ही है, फिर जो पॉपुलेशन है वो पेरिनियल बढ़ती रहती है, यानी कुछ कुछ समय पर, और इन्होंने बताया था कि पॉपुलेशन जो है वो बढ़ती ही रहती है, तो लैंड जो है वो कम पड़ती रहती है। इसको हम लोग स्कारसिटी वाली डेफिनेशन, स्कारसिटी वाली थ्योरी में भी देख लेंगे। इसके अलावा इन्होंने क्या बोला है कि ये गिफ्ट ऑफ नेचर है, तो इसका एक कोई सप्लाई प्राइस नहीं है, साथ ही साथ कोई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी नहीं है। इन्होंने लैंड को तो गिफ्ट ऑफ नेचर माना है, लेकिन लैंड में प्रॉब्लम क्या है कि अलग-अलग जो लैंड है ना उसको, आ, उसकी फर्टिलिटी अलग है, तो फर्टिलिटी की ही वजह से मेन जो डिफरेंस है वो आपका रेंट जो है वो अराइज होता है। कैसे होता है इसको थोड़ा सा अब हम लोग graphs या इन सब चीज़ों की मदद से समझते हैं। देखो assumptions आपने देख लिए, no rent land होता है और अलग-अलग फर्टिलिटी होती है लैंड में, law of diminishing marginal utility या डिमिनिशिंग मार्जिनल रिटर्न्स लगता है, और लैंड जो है इसका कोई सप्लाई प्राइस नहीं है, क्यों? क्योंकि ये नेचुरली अवेलेबल होता है। ये सारी चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है। सबसे पहला जो मेन रीज़न इन्होंने माना है रिकार्डो ने रेंट का, वो क्या है? scarcity of land. ये कहते हैं कि पॉपुलेशन बहुत बढ़ती चली जा रही है, धीरे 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 पॉपुलेशन बढ़ती चली जा रही है, लेकिन सप्लाई ऑफ लैंड को इन्होंने फिक्स मान लिया, यानी लैंड तो उतनी ही है जितना आपका रहेगा, कोई जगह, आप कह सकते हो सॉइल या लैंड तो फिक्स ही रहेगा, मगर जो पॉपुलेशन है क्योंकि वो बढ़ रही है तो जो आपका वीट है, कॉर्न है, इसका क्या है, इसका डिमांड बढ़ता चला जा रहा है। इसका डिमांड अगर बढ़ रहा है तो आपका लैंड का भी डिमांड बढ़ रहा है, आपको जितना प्रोडक्शन करना है उतना लैंड का भी डिमांड बढ़ रहा है। तो सप्लाई उतनी ही है लेकिन डिमांड अगर बढ़ेगा तो इन्होंने क्या, इन्होंने क्या बोला कि प्राइस आपको बढ़ानी पड़ेगी। यानी देखो, अच्छा एक बैकग्राउंड में और देता हूँ इसमें, ये दिक्कत क्या थी कि रिकार्डो के टाइम पर जो उनके, अ, उनकी जो कंट्री थी वहाँ पर और कॉर्न और वीट और इन सब चीज़ों के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे। अब उन्हीं चीज़ों को इन्हें एक्सप्लेन करना था कि ऐसा क्यों हो रहा है। अब ये किस समय पर हो रहा था, नेपोलियन ने जब वॉर्स लड़ी थी तो उस समय पर क्या हो रहा था कि अचानक से यूरोप भर में पूरे ये आपका बहुत ज़्यादा प्राइसेस बढ़ रहे थे वीट और कॉर्न के। तो उसी को एक्सप्लेन करने के लिए नेपोलिक वॉर्स में ऐसा क्यों हुआ है, इसी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए ये इन्होंने अपनी, अ, जो rent theory है इसको दिया था। तो वीट और कॉर्न के प्राइसेस क्यों राइज कर रहे थे, ये उस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए इन्होंने रेंट का कंसेप्ट लाया था। और रेंट के कंसेप्ट को ही एक्सप्लेन करने के लिए इन्होंने बताया कि लैंड जो है उसकी सप्लाई आपकी एक लिमिटेड होती है, फिक्स सप्लाई होती है, लेकिन उसकी डिमांड जो है वो बढ़ती रहती है समय के साथ या पॉपुलेशन ग्रोथ के साथ, तो इस वजह से उसके चीज़ें प्राइसेस उसके क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो सेम चीज़ इन्होंने बोल दिया कि scarcity of land जो है ये एक बहुत ही मेजर इंपॉर्टेंट रीज़न है रेंट के बढ़ने का या फिर प्राइस के बढ़ने का। All the price of a factor of production is perfectly inelastic supply is economic rent, it has no transfer earnings. ठीक, इनका कोई भी ट्रांसफ़र अर्निंग नहीं होती है, कुछ भी नहीं होता। केवल मेन चीज़ जो है आपका रेंट क्यों अराइज होता है वो सप्लाई की वजह से होता है, यानी सप्लाई इसकी फिक्स्ड है, डिमांड इसकी बढ़ती चली जा रही है लैंड की, अ, प्रोडक्शन के लिए, तो इस वजह से ही आपका, अ, कॉर्न का जो प्राइस है वो भी बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि रेंट आपका ज़्यादा देना पड़ रहा है। अब देखो इनका ये जो, अ, एजम्पशन था कि लैंड का केवल एक ही यूज़ है, अच्छा एक और एजम्पशन यहाँ पर रह गया था दैट कि इन्होंने लैंड का केवल एक यूज़ माना है, वो क्या है, क्रॉप्स को ग्रो करना। जबकि आपको पता है कि लैंड बहुत सारे अलग-अलग पर्पस की वजह से लैंड का इस्तेमाल होता है। जैसे आज के टाइम पे आप देखोगे, अ, बिल्डिंग्स बनाने के लिए, रेजिडेंशियल एरिया के लिए, या कुछ भी अलग-अलग तरीके से लैंड का इस्तेमाल किया जाता है, तो उसको इन्होंने काउंट में नहीं लिया। अगर जैसे पॉपुलेशन बढ़ी तो लैंड लोग अपना घर बनाने के लिए भी ले सकते हैं, उसकी डिमांड उस तरीके से भी बढ़ सकती है। तो इन्होंने केवल एक चीज़ ही बोली दैट कि केवल वीट या क्रॉप ग्रो करने के लिए ही लैंड की डिमांड जो है वो बढ़ती रहती है। तो इनका एक तरीके से एक criticism हो गया। लेकिन फिर भी इनकी जो scarcity of land वाला इनका जो कंसेप्ट है उसमें मेन चीज़ क्या है कि सप्लाई आपकी फिक्स्ड है, डिमांड बढ़ रही है, इस वजह से आपका प्राइस भी इंक्रीज करेगा। यहाँ पर आप देख रहे हो डिमांड डी वन थी, डी टू हुई, तो आपका प्राइस जो है वो पी वन से पी टू हो गया, यानी प्राइस में इंक्रीमेंट आ गया। ये इनका छोटा सा कंसेप्ट था। मेन इनका जो कंसेप्ट है that is differential rent, इसको हम लोग एक कहानी की तरीके से या एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट जो कि ऑब्वियसली बुक्स में लिखा भी होगा, आप उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके अपने आंसर्स में भी इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा थ्योरी नहीं लिखी हुई है, मगर उसी सेम चीज़ को हम लोग ग्राफ की मदद से समझेंगे। इन्होंने देखो differential rent का सबसे बेस क्या है, इन्होंने रिकार्डो ने बोला दैट कि यार देखो क्योंकि अलग-अलग लैंड जो है वो अलग-अलग फर्टिलिटी होती है उन लैंड्स की, कोई ज़्यादा उपजाऊ होती है, कोई कम उपजाऊ होती है, कोई ज़्यादा फर्टाइल है, कोई कम फर्टाइल है, कोई उससे कम फर्टाइल है, कोई बहुत ही ख़राब तरीके की लैंड भी हो सकती है। तो इन्होंने क्या कहा, मान लेते हैं एक कोई नया नया आइलैंड, देखो ये सारी चीज़ें इन्होंने ही बोली है जो कि मैं एक स्टोरी के फॉर्म में आपको बता रहा हूँ कि एक कोई नया नया आइलैंड है जहाँ पर, अ, डिस्कवरी हुई है कि ये आइलैंड है और यहाँ पर चार तरीके की आप कह सकते हैं लैंड है, चार तरीके की आप एक आइलैंड डिस्कवर हुआ है, वहाँ पर चार फॉर्म्स ऑफ लैंड है आपकी ए, बी, सी और डी। ए जो है वो सबसे ज़्यादा फर्टाइल है, बी जो है वो उससे थोड़ी कम फर्टाइल है, सी जो है वो उससे थोड़ी कम फर्टाइल है और डी जो है वो उससे कम फर्टाइल है। इस तरीके से आप दिखा सकते हो। अब क्या हुआ कि कुछ सेट ऑफ पीपल जो है वो गए सबसे पहले उस आइलैंड पे, उन्होंने क्या किया, ए के ऊपर उन्होंने अपना, अ, खेती करना स्टार्ट कर दिया, वीट को ग्रो करना स्टार्ट कर दिया। अब जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ी, दूसरे लोग आए वहाँ पर, उनको मिला बी लैंड जो कि केवल आप मान सकते हो जो थोड़ा कम फर्टाइल है। अब अगर उन्हें ए वालों के पास या ए लैंड पे अपना क्रॉप को उगाना है या अपना प्रोडक्शन करना है तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, उन्हें ए वालों को कुछ एक अपने प्रोड्यूस का कुछ एक हिस्सा देना पड़ेगा इन फॉर्म ऑफ रेंट, यानी जितना भी वो एक्स्ट्रा सरप्लस कमा रहे होंगे या सरप्लस प्रोड्यूस करेंगे वो उन्हें ए लैंड पर, या तो भाई आप बी में खेती कर लो, कम उगाओ, उसमें खुश रहो, लेकिन अगर आपको उतना ही प्रोड्यूस करना है, मान के चलते ए वाले जो है वो 100 के जी वीट उगा रहे हैं, बी वाले गए वहाँ की फर्टिलिटी इतनी है कि वो 80 ही उगा सकते। अब अगर उन्होंने उन्हें 100 उगाना है या 100 का प्रोडक्शन करना है तो उन्हें 20 के जी वीट जो है वो ए वालों को रेंट पर देना पड़ेगा, यानी रेंट के फॉर्म में देना पड़ेगा। तब वो क्या हो सकता है कि वो ए वाले पे, ए वाले लैंड पर अपनी खेती कर सके या फिर अपना प्रोडक्शन कर सके। सेम केस है सी में, मान के चलो 60 का ही प्रोडक्शन होता है, तो अब क्या होगा कि सी वालों को अगर बी में उगाना है तो उन्हें 20 का रेंट देना पड़ेगा। लेकिन अगर सी वाले जो लोग हैं वो चाहते हैं कि हमें ए लैंड पर अपना प्रोडक्शन करना है तो उन्हें 40, अ, के जी ऑफ वीट जो है वो रेंट के फॉर्म में देना पड़ेगा। मान के चलो डी वाला है, डी वाले में 50 किलो ही आपका वीट प्रोडक्शन होता है, वो एकदम ही बेकार तरीके की लैंड है, बहुत ही इनफर्टाइल लैंड है, फिर भी 50 के जी होता है। तो सी पे अगर उन्हें करना है तो उन्हें 10 किलो, वीट जो है वो इन फॉर्म ऑफ rent देना होगा। बी पे अगर करना है तो 30 किलो देना पड़ेगा, और अगर ए पे उन्हें खेती करनी है या प्रोडक्शन करना है तो उन्हें 50 kilo in form of rent देना पड़ेगा। तो सेम चीज़ है, इसको अभी हम लोग फिगर से समझ लेंगे दैट कि अलग-अलग लोग जो है उन्हें अलग-अलग रेंट मिला, उन्हें अलग-अलग रेंट देना पड़ता है। क्यों? क्योंकि जिस भी जगह पर वो, जिस भी लैंड पर वो, वो अपना खेती करना चाहते हैं, अपना प्रोडक्शन करना चाहता है, उसकी फर्टिलिटी कितनी है उसके आधार पे उन्हें रेंट देना पड़ता है। सबसे पहले देखो, एक हमने यहाँ पर ग्राफ से दिखाया हुआ ए ग्रेड लैंड जो है उस पर क्या है, उस पर आपका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, यहाँ पर कॉस्ट आपकी दी हुई है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, ये आपका मार्जिनल कॉस्ट का कर्व है और ये आपका एवरेज कॉस्ट का कर्व है। यहाँ पर क्या है, इनका जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। इनका प्रोडक्शन अगर आप देखोगे तो ये काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, या प्रॉफिट या प्रोड्यूस जो आप कहोगे वो काफ़ी ज़्यादा है। बी का थोड़ा सा कम है, ये वाला जो पार्ट है बी का थोड़ा सा कम है। सेम चीज़ इनका भी यहाँ पर मार्जिनल कॉस्ट है, एवरेज कॉस्ट कर्व है, मगर ये ए के कंपेरेटिवली इनका जो प्रोडक्शन है या जो इनकी कैपेसिटी है वो थोड़ी सी कम है, या आप कह सकते हैं प्रॉफिट जो है वो कम है। और यहाँ पर सी वालों की और ज़्यादा कम है। आप देखोगे ये जो गैप है ना, इन दोनों के बीच का ये जो गैप है ये कम होता चला जाएगा। और इसमें तो बिल्कुल ही ये आपका एक तरीके से कह सकते हैं no rent land है, या फिर इस तरीके की लैंड है जहाँ पर आपका एवरेज कॉस्ट और मार्जिनल कॉस्ट बिल्कुल सेम हो जा रहा है, यानी यहाँ पर इनका जो प्रोडक्शन है वो बहुत ही, ही कम है या फिर बहुत ही मिनिमलिस्टिक है। इसको हम लोग एक चार्ट की मदद से भी यहाँ पर समझ सकते हैं। ये ज़्यादा बेटर एग्जाम्पल होगा अगर, अगर आपको differential rent लिखना है, अगर आपको उसे समझना है। देखो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग कैलकुलेशन ऑफ differential rent को देखेंगे। चार तरीके की लैंड की यहाँ पर बात हो रही है। ये आपकी फर्स्ट ग्रेड लैंड जो कि बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, सेकंड ग्रेड लैंड जो कि थोड़ी कम फर्टाइल है, थर्ड ग्रेड लैंड जो कि मार्जिनली या no rent land है, ठीक, जो कि डिसेंट मतलब फर्टाइल है, और इसे no rent land क्यों कहते हैं इसे अभी हम लोग समझेंगे। और फोर्थ जो है ये बिल्कुल ही इनफर्टाइल टाइप की है या बिलो marginal land है, इसको भी हम लोग समझेंगे। सबसे पहले देखो एक फर्स्ट ए मान लेते हैं हम लोग, ए ग्रेड जो लैंड है ये बहुत उपजाऊ है, इसमें आप कह सकते हैं 40 केजी प्रोड्यूस होता है। मान के चलो उसकी कॉस्ट अगर पाँच रुपये तो आपको दो सौ रुपये का यहाँ पर प्रॉफिट मिल, प्रॉफिट नहीं कह सकते, दो सौ रुपये की आपकी फसल हुई है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सब में सेम रहेगी, थ्रू आउट सौ रुपये ही है। सौ रुपये किस चीज़ का है भाई? आपने बीज लगाए वीट के, आ, कौन का आपने बीज लगाया, आपने थोड़ा बहुत आ, जो भी मैन्योर लगाया, अपना मेहनत लगाई, उन सबको मिला के सारी लैंड पे देखो, अगर आप किसी ही एक हेक्टेयर लैंड पे अगर आप फार्मिंग कर रहे हो तो उसमें जितनी मेहनत लग रही है, चाहे वो फर्टाइल हो चाहे ना हो, मेहनत एक हेक्टेयर लैंड पे सबकी बराबर ही लगेगी। जो फार्मर है वो उतनी ही मेहनत करेगा, उतनी ही बीज लगाएगा, उतनी ही आप कह सकते हैं खाद लगाएगा। लेकिन डिपेंड क्या करता है प्रोडक्शन जो है वो सॉइल किसकी ज़्यादा फर्टाइल है, जिसकी ज़्यादा फर्टाइल सॉइल होगी उसकी ज़्यादा अच्छी फसल होगी। ये तो आपको पता है, ये तो बहुत बेसिक सी चीज़ है कि मेहनत सबकी उतनी लगेगी, यानी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है सबका हंड्रेड ही रहने वाला है। जी किसी भी लैंड पे आप मेहनत करो, किसी भी लैंड पे आप बीज बो, उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो सौ ही रहने वाला है। उसके बाद रेंट इनका क्या है, सौ रुपीज़ है। रेंट इनको नहीं देना है, इनको मिलेगा, ठीक। यहाँ पर ये भी चीज़ आप ध्यान के रखो कि अगर इनके नीचे वाले किसी को तो यहाँ पर खेती करनी है तो उसे सौ रुपये लैंड का रेंट देना पड़ेगा। ये कैसा है, अबव marginal land से बोलते हैं, यानी ये ए क्वालिटी का बिल्कुल बढ़िया मस्त बिल्कुल लैंड है, यानी बहुत ज़्यादा फर्टाइल लैंड है। सेकंड क्या है आपका, ये थोड़ा सा बेटर है पीछे वालों से, लेकिन ए से थोड़ा सा कम है ये, यानी यहाँ पर केवल तीस के जी का ही प्रोडक्शन होता है। देख रहे हो यहाँ पर चालीस का हो रहा था, यहाँ पर तीस का हो रहा है, यानी थोड़ी सी इसकी फर्टिलिटी कम है। तो इसका जो आप कह सकते हो टोटल प्रोडक्शन वैल्यू कितनी है, ये डेढ़ सौ रुपये है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, अच्छा इस सौ को जानते हो, रेंट मत मानो, इसको मान लो प्रॉफिट मान लो अभी के लिए, समझ लो आप लिखोगे तो पेपर में आप रेंट ही कि सौ रुपये लग रहे थे और सौ रुपये आपको बच रहे थे आपके पास। सेम चीज़ है यहाँ पर भी सौ रुपये लग रहे होंगे और पचास रुपये आपके पास बच रहे होंगे। तो अगर जो बंदा बी में आ, खेती कर रहा है उसे अगर और ज़्यादा पैसा कमाना है तो उसे क्या होगा, ए को पचास रुपये या सौ रुपये रेंट के फॉर्म में देने पड़ेंगे, तभी वो वहाँ पर काम कर सकता है। ये भी कैसा है, एक तरीके का अबव marginal land है, जहाँ पर ठीक है, मतलब कुछ तो फ़ायदा हो रहा है ना, पचास रुपये का प्रॉफिट तो अभी भी आ ही रहा है ना, आप प्रॉफिट या रेंट मान लो जो भी है, तो पचास रुपये का तो आ ही रहा है ना, तो इतना कोई दिक्कत नहीं। ये भी क्या है, अबव marginal land. तीसरा है marginal land या फिर सी। इसमें क्या होता है, इसमें केवल 20 केजी ही वीट प्रोड्यूस हो पा रहा है, पाँच रुपये कॉस्ट है, सौ रुपीज़ का आपका लागत भी सौ रुपये की है और आपका जो कमाई हो रही है वो भी सौ रुपये है, यानी प्रॉफिट या रेंट क्या है, ज़ीरो है। तो इसे क्या कहेंगे, marginal land या फिर no rent land. इस लैंड के लिए कोई भी पैसा नहीं देना होगा या रेंट नहीं देना पड़ेगा, कोई नहीं देगा। अब भाई जितना आप लगा रहे हो उतना ही आपको मिल रहा है, तो आप रेंट देने की हालत में हो क्या, नहीं हो। इसमें तो आपके पास फ़ायदा हो रहा था आपको पचास रुपए का, हाँ, तो आप इसमें पचास रुपए तक का रेंट दे सकते हो। इसमें आपको सौ रुपये का फ़ायदा हो रहा है तो इसमें खेती करने के लिए आप लोगों को सौ रुपये भी दे सकते हो इन फॉर्म ऑफ रेंट। उल्टा चौथे चीज़ के डी, ये तो बड़ी मज़ेदार चीज़ है, ये क्या है, बिलो marginal land. इसमें क्या है, इसमें आपका घाटा हो रहा है, आप जितना लगा रहे हो ना, क्योंकि इसमें पंद्रह के जी इतनी बेकार मिट्टी है दैट की इसमें आप लगा तो उतना ही मेहनत रहे हो, सौ रुपये लगा रहे हो, लेकिन आपकी जो प्रोडक्शन हो रहा है वो केवल पचहत्तर ही रुपये का हो रहा है, यानी इसमें आपका पच्चीस रुपये का घाटा हो गया। भाई लगाया ज़्यादा था और ले घाटा ही हो गया पच्चीस रुपये का। तो इसको क्या कहेंगे आप, बिलो marginal land कहेंगे। तो ये चार तरीके के लैंड्स हमने डिस्कस किए जो कि रिकार्डो ने बताए थे। अच्छा ये सब देखो, ये जो आपका no rent land है या फिर बिलो marginal land है, ये सब प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, मगर उस टाइम पे रिकार्डो ने इसको बताया था। अच्छा एक और फिगर है यहाँ पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंप्रेसिव फिगर है। अगर आप इसको आंसर्स में इंक्लूड करते हो तो आपके आंसर्स को ये बहुत अच्छा एक एज देगा दूसरे बच्चों के मुकाबले। देखो इसमें क्या है, टोटल प्रोडक्शन कितना है, मान लेते हैं सौ किलो ऑफ वीट है। यहाँ पर हम लोग प्रोडक्शन को ही रेंट मान रहे, ध्यान रखो पैसे को रेंट नहीं मान रहे, क्योंकि इन्होंने ही, रिकार्डो ने ही प्रोडक्शन को ही रेंट माना है। अब वो तो पैसे में कन्वर्ट हो ही जाएगा ना रेंट जो है आपका। अगर आप 20 किलो वीट बोल रहे हो तो आप उसको सौ रुपये भी बोल सकते हो, आप अगर 10 किलो वीट बोल रहे हो तो आप उसको पचास रुपये भी बोल सकते हो। तो यहाँ पर इन्होंने प्रोडक्शन की बात करी है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सब में बराबर रहेगी। ये एक लैंड का वो है, टुकड़ा है या लैंड है, ये एक लैंड है और ये एक तीन लैंड्स हैं यहाँ पर। पहले वाले में इतना प्रोडक्शन हो रहा है इतना ज़्यादा और कॉस्ट केवल इतनी है, तो इसका प्रॉफिट या फिर इसका रेंट जो है वो इतना हो जाएगा। दूसरे वाले में क्या है, इतना आपका यहाँ से, सॉरी दूसरे वाले में यहाँ इतना प्रोडक्शन हो रहा है तो फिर भी ये क्या है, कॉस्ट से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो ये आपका पार्ट क्या हो जाएगा, रेंट हो जाएगा। ये क्या था आपका, ये है आपका मार्जिनल या no rent land. No rent land में क्या, जितनी कॉस्ट है उतना ही आपका प्रोडक्शन भी हो जा रहा है। अब तीसरा भी, एक चौथा भी हो सकता था जिसमें आपकी कॉस्ट ज़्यादा है लेकिन प्रोडक्शन जो है वो और भी कम हो रही है, तो ये आपका ऐसे करके यहाँ वाला पार्ट, मतलब कॉस्ट पूरा है, सॉरी कॉस्ट ये पूरा पार्ट है और प्रोडक्शन जो है वो इतना ही हो रहा है, तो उसमें क्या होता था आपका बिलो marginal land हो जाता। तो इन फिगर की मदद से आपको समझ में आ गया होगा। देखो मेन चीज़ क्या है इसमें, इन्होंने differential rent क्या बोला था कि फर्टिलिटी के अकॉर्डिंग अलग-अलग तरह की जो लैंड्स है अलग-अलग फर्टिलिटी के बेसिस पे उनकी अलग-अलग, अ, रेंट उन पे पे किया जाता है। नेक्स्ट प्राइस कैसे डिटरमाइन होगा, इन्होंने रेंट और प्राइस के बीच में ही, ही एक एस्टैब्लिशमेंट किया था। देखो उस समय पर क्या था, लोगों को लग रहा था कि क्योंकि वीट के प्राइसेस, अ, सॉरी क्योंकि रेंट ज़्यादा बढ़ रहा है वहाँ पर यूरोप में, इस वजह से वीट के प्राइसेस बढ़ रहे हैं या फिर इस वजह से आपका कॉर्न के प्राइसेस बढ़ रहे हैं। लेकिन रिकार्डो ने ऐसा बोला कि ऐसा नहीं है, आपका रेंट जो है वो इस वजह से बढ़ रहा है क्योंकि आपके कॉर्न या वीट के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, क्योंकि आपकी पॉपुलेशन बढ़ गई है, उनको कंजम्पशन करना है, उनको ज़्यादा वीट चाहिए, उनको ज़्यादा कॉर्न चाहिए, तो जब ज़्यादा प्रोडक्शन चाहिए तभी लैंड का जो रेंट है वो ज़्यादा बढ़ेगा। तो प्राइस ऑफ वीट जो है वो केवल और केवल मार्केट डिमांड पर डिपेंड करती थी और वीट का प्राइस बढ़ने की वजह से आपका रेंट जो है वो बढ़ जाता था। तो इन्होंने इस थ्योरी से इस चीज़ को कंक्लूड किया। अब देखो आपका रेंट जो है अगर वो प्राइस पर डिपेंड करता है या superiority of rent producing land पर डिपेंड करता है, तो हम लोग कुछ चीज़ें यहाँ से निकाल सकते हैं। इम्प्रूव मेथड ऑफ फार्मिंग, तो इससे क्या होगा कि जब इन्होंने बताया कि जो ज़्यादा लैंड फर्टाइल होगी उस पर ज़्यादा रेंट मिलेगा, तो इससे फार्मर्स को लगा कि यार हमें अपनी ज़मीन जो है उसे फर्टाइल बनाना चाहिए, उस पर अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करना चाहिए, यानी हमारी लैंड से अगर ज़्यादा प्रोडक्शन होगा तो हमें ज़्यादा रेंट मिलेगा। तो सुपीरियर ग्रेड की जो लैंड है वो क्या होती है, वो आपका, अ, ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाती है, या फिर लोग फार्मिंग को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। पॉपुलेशन ग्रोथ देखो, क्योंकि पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से रेंट बढ़ेगा, अ, इसकी वजह से क्या होता है कि आपका, अ, जो प्राइस ऑफ फूड है वो सब भी बढ़ता है, रेंट भी बढ़ता है। तो इन सारी चीज़ों को इन्होंने यहाँ पर कंक्लूड किया। नेक्स्ट क्या है, इन्होंने इम्प्रूव ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ की बात करी है। देखो अगर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ बढ़ जाएगी तो रेंट कम हो जाएगा। रेंट कैसे कम हो जाएगा, आपको पता है कि ईजिली अगर ट्रांसपोर्ट हो रहा है या कम खर्चे में अगर ट्रांसपोर्ट हो रहा है तो आपका एक कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाएगा। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जब आपका कम हो जाएगा तो, अ, या आप ये भी कह सकते हो कि अगल-बगल के देशों से भी आप ट्रांसपोर्ट करके जहाँ पर ज़्यादा फर्टाइल लैंड है वहाँ से आप अपने यहाँ पर ले आओ, अगर आपके यहाँ प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं होता। कई देशों की मिट्टी ही ख़राब होती है, वहाँ पर कई सारी चीज़ें उग नहीं सकती या प्रोड्यूस नहीं हो सकती है। तो उसके लिए क्या है कि आप ट्रांसपोर्ट अगर कम होगा तो रेंट भी आपको कम देना पड़ेगा, यानी आपको लॉस थोड़ा कम होगा। ठीक, लास्टली हम लोग इनका criticism देखेंगे। देखो इन्होंने फिक्स सप्लाई ऑफ लैंड माना है, वो तो चलो एक एब्सोल्यूट सेंस में तो आप मान सकते हो कि हाँ फिक्स सप्लाई होती है लैंड की, मगर एक और चीज़ जो है दैट कि केवल पर्टिकुलर यूज़ के लिए लैंड की सप्लाई फिक्स होना, यानी केवल प्रोडक्शन करने के लिए या एग्रीकल्चर या फार्मिंग के लिए, तो वो थोड़ा सा गलत हो जाता है, क्योंकि आपका बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें होती है जिसके लिए लैंड की सप्लाई इंपॉर्टेंट होती है, जिसके लिए लैंड इंपॉर्टेंट होता है। जैसे मैंने बताया आपका कंस्ट्रक्शन के लिए या दूसरे दूसरे पर्पसेस के लिए भी ही, अ, लैंड जो है वो, अ, अलग-अलग तरीके से उसकी डिमांड होती है या फिर सप्लाई होती है। तो केवल वीट के लिए या केवल कॉर्न के लिए या केवल आप कह सकते हैं कि फार्मिंग के लिए लैंड की सप्लाई वो भी फिक्स नहीं हो सकती है। आपने पुराने टाइम पे बहुत ज़्यादा फार्मिंग के लिए लैंड होती थी, आज के टाइम पे बहुत ही कम हो चुकी है, तो सप्लाई भी कम हो सकती है। नेक्स्ट क्या है आपका, आ, कि जो इनका कल्टीवेशन का ऑर्डर है, ये कहते हैं कि जो लोग हैं सबसे पहले जो है वो हाईएस्ट क्वालिटी जो ए ग्रेड वाली लैंड होगी उसको डिस्कवर करेंगे, उस पर खेती करना या फार्मिंग करना स्टार्ट करेंगे। ऐसा ज़रूरी नहीं है, लोग हो सकता है बी ग्रेड लैंड से स्टार्ट करें, हो सकता है सी ग्रेड लैंड उन्हें पहले मिले तो वो उससे स्टार्ट करें। तो ऐसा कोई ऑर्डर नहीं होता है कि लोग जो है वो हमेशा ए ग्रेड लैंड से ही पहले स्टार्ट करेंगे। और नेक्स्ट चीज़ इनके बहुत सारे इनके जो नो रेंट वाला कंसेप्ट था वो भी एक बहुत ही वेग कंसेप्ट है कि ऐसा भी लैंड होगा marginal land जिस पे कोई रेंट नहीं देना पड़ेगा, प्रोडक्शन कॉस्ट और जो आपका प्रोडक्शन होगा उन दोनों का सेम अमाउंट हो जाएगा या फिर इक्वल हो जाएगा, वो सारी चीज़ें भी बहुत ही वेग कंसेप्ट है। फिर इनका जो एक नेगेटिव वाला जो कंसेप्ट है या बिलो marginal land जो कंसेप्ट है वो भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया कि यार ऐसा तो कोई लैंड नहीं होता है और अगर ऐसा होगा तो कोई फार्मिंग ही नहीं करेगा जहाँ पर नुकसान हो जाएगा का। और केवल और केवल प्रोडक्टिविटी जो है वो फर्टिलिटी पर नहीं डिपेंड करती है, अलग-अलग चीज़ों पर आपका कैसा आप कैपिटल का यूज़ कर रहे हो, जैसे आजकल ट्रैक्टर्स का यूज़ होता है, बहुत सारे इक्विपमेंट्स का यूज़ होता है, किस तरीके से आप कर रहे हो, तो उससे भी लैंड की जो एफिशिएंसी है वो बढ़ाई जा सकती है, यानी प्रोडक्शन ज़्यादा किया जा सकता है। ज़रूरी नहीं कि अगर लैंड कम फर्टाइल भी है तब भी आजकल टेक्नोलॉजी की मदद से उस पर ज़्यादा आप प्रोडक्शन कर सकते हो। साथ में इनका वही नो रेंट वाला जो लैंड का कंसेप्ट था वो बहुत ही वेग था। और इनके बहुत सारे इनके जो आप कह सकते हो कि इन्होंने जैसे एक चीज़ बताई थी कि ओरिजिनल और इनडिस्ट्रक्टिबल पावर्स होती है लैंड में, है वो भी पूरी तरीके से सही नहीं है, क्योंकि आपका जो फर्टिलिटी है, प्रोडक्टिविटी है, ये सारी धीरे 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 जब आप ज़्यादा कल्टीवेशन करते हो तो कम होने लगती है। और सेम चीज़ इन्होंने बोली तो थी कि यार डिमिनिशिंग रिटर्न्स होता है, लेकिन इन्होंने साथ में ये भी बोला था कि यार इसके पास इनडिस्ट्रक्टिबल पावर्स है, तो लैंड के पास इनडिस्ट्रक्टिबल जैसा कुछ नहीं होता है, डिस्ट्रॉय हो सकती है लैंड धीरे धीरे। ये आप देखते हो ना जहाँ पर बहुत ज़्यादा फार्मिंग होती है या स्लैश एंड बर्न होता है, वहाँ धीरे धीरे वहाँ की ज़मीन क्या होती है, अगर बहुत अच्छी क्वालिटी की भी रही हो तो वो धीरे धीरे डिग्रेड कर जाती है या ख़राब हो जाती है। और इनका जो रेंट है ना वो केवल और केवल लैंड के लिए इन्होंने बताया, लेकिन रेंट जो है वो बहुत सारी चीज़ों के लिए हो सकता है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के लिए भी आपका रेंट हो सकता है। और मार्शल ने जैसे इनका एक criticism किया था कि यार ये तो केवल लैंड के रेंट की बात कर रहे हैं, लेकिन आप फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को भी जो रेंट देना पड़ता है उसकी तो इन्होंने कोई बातचीत ही नहीं करी। तो इन्होंने कोई प्रॉपर कॉज ऑफ rent नहीं बताया, इन्होंने केवल बताया कि यार ऐसे ऐसे रेंट होता है, अलग-अलग फर्टिलिटी होती है, इस वजह से हमें देना पड़ता है कि एक जो एक एरिया जो है उसमें ज़्यादा रेंट देना पड़ रहा है, एक में कम देना पड़ रहा है। क्यों देना पड़ रहा है उसका केवल इन्होंने फर्टिलिटी रीज़न बताया, जो कि इनफ रीज़न नहीं था। तो इनका जो आपका differential rent है उसको तो ये बहुत अच्छे से आप कह सकते हो कि एक्सप्लेन करते, लेकिन जो इनका scarcity rent था या सिचुएशनल रेंट है, इन सबको ये प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं। तो ये था आपका कुछ criticism. अगर आपको फिर भी कुछ doubts हैं तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं और आप मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इस टॉपिक के नोट्स मिल जाएंगे। So thank you for watching.